तो डियर स्टूडेंट, आज की यह वीडियो BA bsc bcom के सभी स्टूडेंट के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाली है, जो भी बीए फ़र्स्ट ईयर के फ़र्स्ट सेमेस्टर के स्टूडेंट हैं, जिनको आने वाले दिनों में परीक्षा देनी है। क्योंकि जब भी आप बीए फ़र्स्ट ईयर यानी प्रथम वर्ष में एडमिशन लेते हैं तो आपको फ़र्स्ट सेमेस्टर की परीक्षा देनी होती है, फिर उसके छः महीने बाद सेकेंड सेमेस्टर की परीक्षा देनी होती है, मतलब कुल मिला के एक साल में दो बार आपको परीक्षा देनी होती है, ठीक है। तो जब फ़र्स्ट सेमेस्टर में आप परीक्षा देंगे, जिस जो भी आपका सब्जेक्ट ले हो, हिंदी, सोशोलॉजी, पॉलिटिकल साइंस, इनकी तो परीक्षा आपको देनी ही देनी पड़ेगी। साथ साथ में एक अनिवार्य प्रश्न पत्र जोड़ दिया गया है, ठीक है, co-curricular बोलते हैं जिसको, जिसका नाम है food nutrition hygiene. Food nutrition and hygiene एक अनिवार्य प्रश्न पत्र है जिसकी परीक्षा आपको देनी ही देनी पड़ेगी, अदरवाइज आप फेल मानेंगे, फेल माने जाएंगे, ठीक है। तो जैसे हिंदी, सोशोलॉजी, पॉलिटिकल साइंस जो भी आपका सब्जेक्ट है उसके तो पेपर होगा, लेकिन ये भी पेपर होगा, लेकिन ये जो पेपर है वो परीक्षाएं तो मान लीजिए हो सकता है कि लिखित हो, ठीक है, लेकिन ये जो अनिवार्य प्रश्न पत्र है जिसका नाम food nutrition and hygiene है, जिसकी परीक्षा फ़र्स्ट सेमेस्टर में देनी होगी, ये ऑब्जेक्टिव बेस पे हो पेपर होता है, मतलब कि ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आते हैं एमसीक्यू बेस पे, एक क्वेश्चन चार ऑप्शन, जो सही रहेगा उसे टिक करना होता है, उसी बेस पे ये पेपर होता है। तो आज की इस वीडियो में इसी के सिलेबस और मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स के बारे में आपको जानकारी देने वाले हैं कि कहाँ कहाँ से प्रश्न बनेंगे। प्रूफ के तौर पर देख लीजिए, ठीक है, फ़र्स्ट ईयर है, सेमेस्टर फर्स्ट है, सब्जेक्ट co-curricular, मतलब कि सब्जेक्ट co-curricular, प्रश्न पत्र का नाम है food nutrition and hygiene, ठीक है। तो हम आपको ले चलते हैं चैप्टर की ओर और मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स की ओर, ठीक है। और इसी को हिंदी में food nutrition, सॉरी हाँ, food nutrition and hygiene को हिंदी बोलते हैं आहार पोषण एवं स्वच्छता, ठीक है, हिंदी में, ठीक है। और अब ये जो सिलेबस है, ये जो टॉपिक्स है, ठीक है, ये आठ यूनिट में डिवाइड है। जितने भी सब्जेक्ट अन्य हैं co-curricular को छोड़कर, हिंदी, इंग्लिश, सोशोलॉजी जितने भी हैं वो सब आठ यूनिट में डिवाइड है, लेकिन जो अनिवार्य प्रश्न पत्र है ये सिर्फ चार ही यूनिट में डिवाइड है, यानी कि चार चैप्टर से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। तो पहला चैप्टर है जिसको हिंदी में बोलते हैं आहार एवं पोषण की अवधारणा, और इंग्लिश में बोलते हैं concept of food and nutrition. और सेकेंड यूनिट को पोषक तत्व यानी कि स्थूल एवं सूक्ष्म और न्यूट्रे, ठीक है, न्यूट्रे न्यूट्रिशंस माइक्रो एंड माई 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 ठीक है, माइक्रो एंड माइक्रो। उसके बाद unit number third, unit number chapter जो थर्ड है वो है वन थाउजेंड दिवसीय यानी कि एक हज़ार दिवसीय पोषण, जिसको वन थाउजेंड डे न्यूट्रिशन बोलते हैं। और जो चौथा यूनिट है सामुदायिक स्वास्थ्य की अवधारणा, जिसको कम्युनिटी हेल्थ कॉन्सेप्ट बोलते हैं। तो इन्हीं चार चैप्टर या यूनिट बोले, चैप्टर बोले, सिलेबस बोले, सब एक ही है, ठीक है। तो इन्हीं चैप्टर यूनिट से संबंधित ये प्रश्न आएंगे, इससे बाहर का कुछ भी नहीं आएगा। तो एक एक करके बारे में आपको बेसिक जानकारी देते तो ध्यानपूर्वक वीडियो को सुनेंगे और ध्यान से समझेंगे भी, ठीक है। तो फर्स्ट यूनिट में जहाँ से प्रश्न आएंगे ऑब्जेक्टिव बेस के, आहार, आहार का मतलब आप लोग समझते हैं भोजन, ठीक है।
आहार का मतलब भोजन एवं पोषण। पोषण का मतलब आप लोग समझते हैं, जैसे कि किसी चीज़ से आप लोगों को बहुत सारी भोजन से आप लोगों को क्या मिलता है, बहुत सारे अलग अलग चीज़ें मिलती हैं, ठीक है। कई सारे उसमें चीज़ें इंक्लूडेड रहते हैं, जिससे हम एक परफेक्ट भोजन कर पाते हैं और हम हमें शरीर को जो भी ज़रूरत होती है ये पोषण से मिल जाता है। तो चलिए सिंपल सा जानते हैं, आहार भोजन का मतलब पहले जानते हैं, फिर पोषण के बारे में जानते हैं, ठीक है। तो आहार यानी भोजन का मतलब सिंपल सा समझ लीजिए, वह पदार्थ जो मुंह के द्वारा लिया जा सके तथा शरीर के लिए उपयोगी सिद्ध हो उसे भोजन कहते हैं। वह पदार्थ कोई भी हो सकता है, वो मुंह के द्वारा जो लिया जाता है तथा शरीर के लिए उपयोगी हो उसको हम भोजन कहते हैं, उपयोगी सिद्ध हो उसे हम भोजन कहते हैं। एकदम सिंपल परिभाषा, बाकी इसकी परिभाषा अलग अलग है, आप लोग अपने हिसाब से मैनेज कर सकते हैं, लेकिन ये परिभाषा बिल्कुल है। तो आहार भोजन से संबंधित प्रश्न आएंगे, ठीक है, ठीक है। आ, तो भोजन में जैसे क्वेश्चन आ सकता है, भोजन में क्या क्या जरूरी है, तो ऑप्शन दे दिए जाएंगे चार, ठीक है, इस तरह के प्रश्न आएंगे। उसके बाद पोषण, पोषण के बारे में जानते हैं। जो पोषण होता है ना, इसका मतलब होता है कि पोषण की जो परिभाषा है आप इस तरह लिख सकते हैं कि शरीर में कार्य करता हुआ भोजन ही पोषण है, ठीक है। शरीर में कार्य करता हुआ भोजन ही पोषण है, ठीक है, जिससे कुछ मतलब कि मतलब निचोड़ता है एक तरीके से बोल सकते हैं, ठीक है। तो इसको बोलेंगे हम पोषण, ठीक है। तो आपके शरीर की जिस चीज़ की ज़रूरत है, ठीक है, तो आपके द्वारा लिया गया जो भोजन है, ठीक है, उसकी मात्रा और प्रकार को पोषण कहते हैं। आप इस तरह भी ले सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाएंगे फर्स्ट यूनिट से संबंधित, ठीक है। उसके बाद आपको ध्यान रखना है यूनिट नंबर सेकेंड में बेसिक जानकारी दे रहे हैं बस, पोषक तत्व। तो पोषक तत्व वो होते हैं, ठीक है, जिन जिस जिस चीज़ को हम भोजन, जो भी भोजन लेते हैं उसमें कई चीज़ें पाई जाती हैं, या फिर हमारे शरीर को कई सारी चीज़ों की ज़रूरत होती है हमारे शरीर को, ठीक है। तो पोषक तत्व का मतलब ये हो गया कि हमें पौष्टिक भोजन से प्राप्त होने वाली जो चीज़ें होती हैं, ठीक है, उनको पोषक तत्व कहते हैं। पोषक तत्व में कई सारी चीज़ें आ जाती हैं, जैसे कि एक नंबर पे ध्यान से सुन लेंगे, एक नंबर पे आ जाएगा आपका प्रोटीन, दूसरे नंबर पे आ जाएगा कार्बोहाइड्रेट, तीसरे नंबर पे आ जाएगा जो ध्यान सुन लेंगे, काफ़ी हेल्पफुल प्रश्न है, ठीक है, तीसरे नंबर पर आ जाएगा वसा, ठीक है, और चार नंबर पे आपका आ जाएगा विटामिन, और नंबर पाँच पे आपका आ जाएगा खनिज लवण, और नंबर छः पे आ जाएगा जल, ठीक है, ओके। तो इन चीज़ों की ज़रूरत होती है हमारे शरीर में, और ये हमें एक पौष्टिक भोजन से प्राप्त होता है, ठीक है। अगर एक परफेक्ट या फिर संतुलित आहार लेंगे तो उसमें इन सभी चीज़ों की मात्रा होती है, ये हमें शरीर की ज़रूरत ज़रूरत भी पड़ती है, ज़रूरत है भी, ठीक है, और ये मिलता भी है, ठीक है। अगर एक पौष्टिक भोजन ले रहे हैं तो उसमें ये सब प्राप्त होता है, ठीक है। उसके बाद ये तो हो गया पोषक तत्व। अब पोषक तत्व में जो दो चीज़ें हैं जिनके बारे में जानते हैं, एक है स्थूल और दूसरा है सूक्ष्म, ठीक है। तो इसमें पहले माइक्रो का मतलब हो गया स्थूल और दूसरे माइक्रो का मतलब हो गया सूक्ष्म, ठीक है। तो स्थूल एवं सूक्ष्म के बारे में भी जानकारी ले लेते हैं। तो मुख्यतः देखा जाए तो पोषक तत्व को दो भागों में या फिर दो प्रकारों में डिवाइड किया गया है। पहला स्थूल, दूसरा सूक्ष्म, ठीक है। जिसको स्थूल को बृहद बोलते हैं और सूक्ष्म को हम लोग छोटा बोलते हैं, यानी कि छोटा, ठीक है। तो बृहद ध्यान से सुनेंगे, जिसमें बृहद यानी कि पहले स्थूल का मतलब समझिए, जिसका मतलब होता है बृहद, ठीक है। तो पहले स्थूल का मतलब होता है, ध्यान से सुनेंगे, बृहद पोषक तत्वों का संबंध उन सभी पोषक तत्व से होता है जिनकी आवश्यकता शरीर को बृहद मात्रा में होती है, मतलब कि शरीर को ज़्यादा मात्रा में जिस चीज़ की ज़रूरत होती है, हमारे शरीर को अधिक ऊर्जा की ज़रूरत होती है, वो सब हमें स्थूल से मिलता है, ठीक है। जैसे कि कार्बोहाइड्रेट, वसा, फाइबर एवं जल, ठीक है। तो ये सब सब क्या मिलता है, स्थूल से मिलता है, यानी कि बृहद से मिलता है हम सभी को, ठीक है। तो जितनी भी स्ट्रॉन्ग वाली चीज़ें होती हैं अधिक ऊर्जा के लिए, अधिक ऊर्जा के लिए अगर हमें हमारे शरीर को अधिक ऊर्जा लेनी है या फिर हमारे अधिक अधिक ऊर्जा शरीर को अधिक ऊर्जा जहाँ से मिलेगी वो मिलेगी वसा, फाइबर एवं जल से, ठीक है। तो ये सब कहाँ से मिलता है, स्थूल से मिलता है, ठीक है। फिर आप कह सकते हैं ज़्यादा ज़्यादा मात्रा में जो हमारे शरीर को ऊर्जा प्रोवाइड की जाती है, प्रदान की जाती है, वो कार्बोहाइड्रेट और आपका फाइबर हो गया, जल हो गया, वसा हो गया, इनके माध्यम से होती है, ठीक है। अब उसके बाद यहाँ पर सूक्ष्म के बारे में भी जान लेते हैं, ठीक है। तो बृह स्थूल का मतलब हो गया बड़ा, मतलब ज़्यादा चीज़ की ज़रूरत होती है अधिक मात्रा में, ठीक है। और सूक्ष्म का मतलब ध्यान सुन लीजिएगा, सूक्ष्म पोषक तत्व को उनके नाम से अनुरूप, उनके अनुरूप में जाना जाता है, इनकी प्रयोग की मात्रा कम होती है। जो सूक्ष्म वाली चीज़ें होती हैं पोषक तत्व, इनको हमारे शरीर की ज़रूरत कम होती है, कम मात्रा में होती है। ये शरीर की आवश्यकताओं के अनुरूप दवाइयों के रूप में प्रयोग की जाती हैं, ठीक है। जो होती है उनका कि जो सूक्ष्म होती है, इनकी पोषक तत्व होते हैं, इनके हमारे शरीर में कम ज़रूरत होती है। और जो बृहद होते हैं, स्थूल होते हैं, इनको हमारे शरीर में ज़्यादा आवश्यकता होती है, बस इतना समझिए, ठीक है। तो इस प्रकार स्थूल और सूक्ष्म संबंधित क्वेश्चन पूछे जाएंगे, जिसमें बृहद पोषक तत्व क्या है, सूक्ष्म पोषक तत्व क्या है, ठीक है। तो ये आप बहुत सारे टाइप के चीज़ें इसमें पूछे जाएंगे, जैसे कि स्थूल यानी कि बृहद जो पोषक तत्व है, इसके प्रमुख प्रकार वसा, कार्बोहाइड्रेट, जल एवं फाइबर, प्रोटीन आदि के रूप में देखे जाते हैं। जबकि सूक्ष्म में सूक्ष्म जो पोषक तत्व है, इसके प्रमुख प्रकार जो हैं दो रूपों में देखे जाते हैं, विटामिन एवं मिनरल, ठीक है, इस मिनरल के रूप में देखे जाते हैं। इसी तरह बहुत सारी डिटेल में आपको एक्सप्लेन किया जा सकता है, लेकिन टाइम है नहीं, बेसिक चीज़ें बता रहे हैं, ठीक है, बस ताकि आपको समझ में आ जाए कहाँ से क्वेश्चन पूछे जाएंगे।
अब यूनिट नंबर थर्ड आ जाएगा। यूनिट नंबर थर्ड में आपको एक हज़ार दिवसीय पोषण, एक हज़ार दिवसीय पोषण का मतलब क्या होता है आपको पता है? चलिए बताते हैं आपको सभी को। एक हज़ार दिवसीय पोषण, ठीक है, एक हज़ार दिवसीय पोषण की जो अवधारणा में स्त्री एवं उसके बच्चे यानी कि शिशु जिसको बोलते हैं को सम्मिलित किया जाता है। एक हज़ार दिवसीय पोषण में जो शामिल किया जाता है वो स्त्री और उसके बच्चे यानी कि शिशु को सम्मिलित किया जाता है। इसमें एक हज़ार दिवसीय में जीरो से लेकर यानी कि जीरो से लेकर दो वर्ष तक के शिशु तथा गर्भावस्था में शिशु को भी सम्मिलित किया जाता है, यानी कि जीरो से लेकर दो वर्ष तक के बच्चे को एक हज़ार दिवसीय पोषण में सम्मिलित किया गया है एवं उसकी माता को यानी कि माँ को, ठीक है। तो कुल मिला के इसका तात्पर्य ये हुआ, स्त्री के गर्भावस्था के स्टेज से लेकर गर्भावस्था के स्टेज से लेकर दो वर्ष तक के समय के पोषण जो दिया जाता है महिला को, प्लस जब बच्चा हो जाता है उसको उस समय के टाइम्स को जीरो से लेकर यानी गर्भावस्था से लेकर दो साल तक के बीच का जो पोषण दिया जाता है, ठीक है, उसको एक हज़ार दिवसीय पोषण के नाम से जाना जाता है। सिंपल सी परिभाषा, ठीक है। इसमें जो है वो आ, बच जो शिशु होता है वो भी सम्मिलित होता है और प्लस जो उसकी माता है वो भी सम्मिलित होती है, क्योंकि इन सभी का जो पोषण है यानी कि खान पान क्या देना चाहिए क्या नहीं देना चाहिए, कितनी मात्रा में देनी चाहिए, इन सभी के बारे में जानकारी दी जाती है। चलिए थोड़ी बेसिक जानकारी हम आपको दे ही देते हैं। तो ये एक हज़ार दिवस की अवधारणा बनाई गई है। ये शिशु यानी बच्चे को रोग से मुक्त रखती है। गर्भावस्था में माँ को उचित पोषण प्रदान करके उसे स्वस्थ रख ठीक है, रखते हुए रोग मुक्त करती है, ठीक है। जीरो से लेकर दो वर्ष के लिए माँ को तथा परिवार वालों को उचित परामर्श प्रदान करके उसको रोगों से दूर रखा जाता है। जीरो से लेकर दो वर्ष तक शिशु को रोग मुक्त रखा जाता है। तो भविष्य में अनेक रोग मुक्त रहने की संभावना बनी रहती है कि मतलब भविष्य में उसको कोई समस्याएं नहीं होगी, ठीक है, शिशु को प्लस उसकी माता को। इस अवस्था को बहुत ही महत्व अवस्था के रूप में स्वीकार किया गया है, ठीक है। इसमें गर्भावस्थी स्त्री के भोजन की मात्रा की तुलना में भोजन की श्रेष्ठता अधिक महत्व या फिर ज़्यादा महत्व रखती है। इसमें प्रोटीन, वसा, खनिज, इन सभी चीज़ों का मतलब कि उचित मात्रा में उचित मात्रा में प्रयोग किया जाता है, ठीक है, उचित मात्रा में इनको दिया जाता है, ठीक है, ताकि वो एक परफेक्ट और एक संतुलित आहार खाएं और एक परफेक्ट बच्चे को जन्म दें, प्लस एक परफेक्ट स्त्री और शिशु दोनों रहें, ठीक है। तो ये सब आपको एक हज़ार दिवस जो का पोषण है ये शिशु और उसकी माता के लिए बनाया गया है, ठीक है। चलिए इसके संबंधित बहुत सारे क्वेश्चन आएंगे, ठीक है, ध्यान रखेंगे। उसके बाद यूनिट नंबर आपको फोर्थ में सामुदायिक स्वास्थ्य की अवधारणा। सामुदायिक स्वास्थ्य अवधारणा का मतलब आप लोग समझ ही गए होंगे, जिसको कम्युनिटी हेल्थ कॉन्सेप्ट बोलते हैं। तो चलिए इसके बारे में भी बेसिक परिचय ले लेते हैं। तो ये जो सामुदायिक स्वास्थ्य है ये समाज के, यानी कि भारत देश के या फिर जहाँ का भी इंसान हो, ठीक है, जहाँ पर ये सुविधाएं हैं, ठीक है, तो सामुदायिक जो स्वास्थ्य है जितने भी समाज के लोग हैं या फिर कह सकते हैं प्रत्येक समाज के नागरिक को सर्वगीण मतलब सभी प्रकार के विकास से संबंधित है सामुदायिक स्वास्थ्य। सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र आप लोगों ने देखा होगा जो आपके सरकारी हॉस्पिटल रहते हैं, ये जो है वो समाज के, सोसाइटी के जितने भी लोग रहते हैं, ठीक है, उन सभी के सर्वगीण मतलब कि उनका विकास अच्छे से हो सके उससे संबंधित है, ठीक है, सामुदायिक स्वास्थ्य। तथा यह प्रत्येक सरकार समय एवं राष्ट्र का उत्तरदायित्व है, यानी कि ये उनकी जिम्मेदारी भी है कि एक सामुदायिक स्वास्थ्य होना चाहिए हर एक सोसाइटी में, हर एक समाज में, हर एक क्षेत्र में, ताकि वहाँ का जो रहने वाला व्यक्ति, जनता, नागरिक है, उसका सभी प्रकार से विकास हो सके। सो ठीक है, सामुदायिक सामुदायिक स्वास्थ्य से ये होता है कि आपको समय रहते सभी प्रकार की जानकारी दी जाती है ताकि आपकी किसी भी प्रकार की कमी ना हो, किसी भी प्रकार से आप रोगग्रस्त ना हो, ठीक, या फिर आपको किसी भी प्रकार की स्वास्थ्य से संबंधित समस्याएं ना आए। इसीलिए सामुदायिक स्वास्थ्य सभी के लिए एक केंद्र का निर्माण भी किया गया है जो हर एक आ, हर एक ब्लॉक में जो कि है भी, ठीक है, और जहाँ पर आ, वो होता है, क्या बोलते हैं, नगर, ठीक है, नगर निगम जहाँ पर लगता है, ठीक है, या फिर जहाँ पर सोसाइटी शहर आता है वहाँ पर हर एक जगह स्थापित किया गया है, ठीक है। तो वहीं में इन सभी का किसी भी प्रकार की जो समस्या आती है उसमें लोग जाते हैं, ठीक है। और सामुदायिक स्वास्थ्य सामाजिक प्रक्रिया है, मतलब कि एक एक प्रक्रिया है जिसमें सभी चीज़ों का इलाज या फिर सभी चीज़ों के बारे में अच्छे से इलाज या फिर उस चीज़ को समझाया जाता है जो लोग नहीं जानते या फिर गलती कर बैठते हैं, ठीक है। तो कुल मिला के सभी चीज़ का विकास होता है स्वास्थ्य संबंधित सामुदायिक स्वास्थ्य में, ठीक है। और सामुदायिक स्वास्थ्य का जो मुख्य हेड जो है वो डब्ल्यू एच ओ है, यानी कि विश्व स्वास्थ्य संगठन। यही हमारे स्वास्थ्य को मैनेजमेंट का कार्य करता है, कौन सी दवाई, ठीक है, रिलीज होने मतलब कि कौन सी दवाई हमारे किस काम आएगी, ठीक है, हमें कब ट्रीटमेंट की आवश्यकता है, या फिर कोई भी दवाई मार्केट में आती है, कोई भी टॉनिक आती है, कोई भी ट्रीटमेंट होता है स्वास्थ्य संबंधित, ठीक है, तो वो कौन प्रमाणित करता है? सबसे पहले वो डब्ल्यू एच ओ वहाँ से प्रमाणित करता है, देन उसके बाद ये सब चीज़ें आपके पास आती हैं। तो मुख्य जो संगठन है वो डब्ल्यू एच ओ ही है, ठीक है, जिसको आप लोग बोलते हैं विश्व स्वास्थ्य संगठन। और आहार पोषण सुधार के लिए, सामुदायिक स्वास्थ्य के लिए बहुत सारे अलग अलग कार्यक्रम और नीतियाँ भी बनाई गई हैं, जिनके बारे में आने वाले दिनों में हम कवर आपको कराएंगे। बाकी क्वेश्चन आंसर जो आएंगे वो एमसीक्यू बेस पे होंगे, तो कोई टेंशन लेने वाली बात नहीं, हम आपको धीरे धीरे करके सभी क्वेश्चन आंसर प्रोवाइड करेंगे, ठीक है, जिसमें से सौ क्वेश्चन आते हैं परीक्षा में, ठीक है, एमसीक्यू टाइप के, तो वो सब हमको कवर कराएंगे, तैयारी कराएंगे, कोई टेंशन लेने वाली बात नहीं। आपका अपना ही चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा, आपका अपना ही चैनल success2u है, यहाँ पर आपको डेली क्लासेस अब मिलने वाली हैं, ठीक है। और कोई क्वेश्चन तो ज़रूर पूछें, कोई त्रुटि हो तो उसके लिए क्षमा प्रार्थी हैं। जय हिंद।